17 मार्च 2023 क्रिकेट के टॉप 3 खबर आपके सामने नमबर 3 बाबर आजम ने T20 क्रिकेट में बनाया एक बड़ा रिकोर्ड किरिस गेल और विराड कोली जैसे बल्ले बाजों को पीछे छोड़ा पाकिस्तान सूपर लिग में पेशावर जालमी के लिए खेल रहे बाबर आजम ने T20 क्रिकेट में अपने बल्ले से एक बड़ा कारनामा किया है शुकरुआर को इसलामाबाद युनाइटेट के खिलाफ बाबर आजम ने 49 गेंदों में 10 चोके की मदद से 64 रन बनाए इस दोरान बाबर आजम T20 क्रिकेट में सबसे तेज 9000 रन बनाने वाले बल्ले बास बन गए उन्होंने इस मामले में किरिस गेल और विराट कोली को पीछे छोड़ दिया नमबर दो ओशेलिया की ओल राउंडर ने रच दिया इतिहास महिला प्रीमियर लिग का पहला सीजन काफी तहल का मचा रहा है इस सीजन में दुनिया भर के एक से एक क्रिकेटर्स ने हिस्सा लिया है और वो अपना जलवा दिखा रहे है ऐसा ही कुछ RCB की Alice Perry ने कर दिखाया है उन्होंने महिला किरिकेट के इतिहास की सबसे तेज गेंद फेक दी उन्होंने 130.5 किलो मीटर प्रती घंटे की रफ्तार से गेंद फेकते हुए साउथ अफरीका की गेंद बाश शबनिम इसमाईल का रिकोड तोड दिया नमबर एक जस्परिद बुम्रा के नहीं होने से कोई फर्क नहीं पड़ता टीम इंडिया के कप्तान हार्दिक पांडिया ने चोकाने वाला कमेंट दिया है जस्परिद बुम्रा को लेकर ओल राउंडर हार्दिक पांडिया ने एक बयान दिया है जो काफी तहल का मचा रहा है हार्दिक पांडिया के मताबिक जस्पृत बुम्रा की गेर मोजुदगी का टीम इंडिया पर कोई फर्क नहीं पढ़ रहा क्रिकेट से जुड़ी टॉप कबर हर रोज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए